नमस्कार, मैं हूं गुलफ्शा और आप देख रहे हैं दिल्ली नाइन्टी नाइन। भारत के कई राज्यों में बैन की अटकलों में अटके tik tok के नशे ने लोगों को मानो अंधा कर दिया है। सिर्फ एक tik tok वीडियो बनाने के लिए लोग कुछ भी बेवकूफ़ी भरा करने से पीछे नहीं हट रहे। बिना अपनी या किसी और की जान की परवाह किए लोग कुछ भी खतरनाक प्रॉप्स यूज कर रहे हैं और ऐसा ही एक मामला राजधानी दिल्ली से सामने आया है। दरअसल दिल्ली में एक उन्नीस साल के लड़के ने अपने ही दोस्त की कथित तौर पर गोली मारकर हत्या कर दी। ये वारदात उस वक्त हुई जब वो लड़के पिस्तौल के साथ मोबाइल ऐप tik tok पर एक वीडियो बना रहे थे। मृतक सलमान अपने दोस्तों सोहेल और आमिर के साथ कार से इंडिया गेट गया हुआ था। लौटते समय कार चला रहे सलमान के बगल में बैठे सोहेल ने एक देसी पिस्तौल निकाली और वीडियो बनाने की कोशिश के दौरान सलमान पर निशाना साधा, लेकिन पिस्तौल से गलती से गोली चल गई और सलमान के गाल पर जा लगी। आपको बता दें कि पुलिस ने आर्म्स एक्ट और हत्या का मामला दर्ज कर लिया है। साथ ही पुलिस ने आमिर, सोहेल और एक अन्य व्यक्ति शरीफ को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पुलिस ने बताया कि आमिर क्रेटा कार की पीछे वाली सीट पर बैठा था। घटना के बाद दोनों दोस्त घबरा गए और दरियागंज में सोहेल के रिश्तेदार के घर पर चले गए। वहां उन्होंने खून से सने कपड़े बदले और फिर रिश्तेदार के साथ सलमान को पास के एल एन जे पी अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों ने सलमान को मृत घोषित कर दिया। सिर्फ एक tik tok वीडियो बनाने की कोशिश में यहां किसी की जान चली गई। और अधिक खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए दिल्ली नाइन्टी नाइन।